नमस्कार, बरुण सखाजी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ के चुनाव खत्म हो चुके हैं और नतीजे भी आ गए हैं। इसके मुताबिक अड़सठ सीटें कांग्रेस ने जीती हैं, पंद्रह भाजपा ने, पाँच जो हैं जोगी कांग्रेस ने जीती हैं, जबकि दो सीटें बसपा ने जीती हैं। कौन कहां से जीता है पूरी लिस्ट आप विधानसभा वार इस वीडियो में देख सकते हैं। हम आपको बताना चाहेंगे कि इसी चैनल पर प्रसारित किया गया था छत्तीसगढ़ का सबसे सटीक एग्जिट पोल। नतीजे लगभग उसी के हिसाब से आए हैं। आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और ख़ास तौर से बेल बटन ज़रूर दबा लें दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। ये चैनल इस चैनल पर जो है पॉलिटिकली रिच और क्रेडिबल कंटेंट प्रसारित किया जाता है। छत्तीसगढ़ में कौन कहां से विधायक बना है? सबसे एक नंबर की सीट है भरतपुर सोनहट, वहां से कांग्रेस के गुलाब कमरो जीते हैं। मनेन्द्रगढ़ से डॉक्टर विनय जायसवाल कांग्रेस जीते हैं। बैकुंठपुर से अंबिका सिंहदेव कांग्रेस, प्रेमनगर से खेलसाय सिंह कांग्रेस, भटगांव से पारसनाथ राजवाड़े कांग्रेस, प्रतापपुर से प्रेमसाय सिंह कांग्रेस, रामानुजगंज से बृहस्पति सिंह कांग्रेस, चिंतामणि महाराज सामरी से कांग्रेस, डॉक्टर प्रीतम राम कांग्रेस से लुंड्रा, अंबिकापुर से टी एस सिंहदेव कांग्रेस, सीतापुर से अमरजीत भगत कांग्रेस, सीतापुर के बाद जशपुर से विनय कुमार भगत कांग्रेस, कुनकुरी से यूडी यानी उत्तम दान मिंज कांग्रेस, पत्थलगांव से राम पुकार सिंह कांग्रेस, लैलूंगा से चक्रधर सिदार कांग्रेस, रायगढ़ से प्रकाश नायक कांग्रेस, सारंगढ़ से उत्तरी जांगड़े कांग्रेस, खरसिया से उमेश पटेल कांग्रेस, धर्मजयगढ़ से लालजीत राठिया कांग्रेस, रामपुर से ननकी राम कंवर भाजपा, कोरबा से जयसिंह अग्रवाल कांग्रेस, कटघोरा से पुरुषोत्तम कंवर कांग्रेस, पालीताना खार से मोहन केरकेट्टा कांग्रेस, मरवाही से अजीत जोगी जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़, कोटा से रेणु जोगी जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़, लोरमी से धर्मजीत सिंह जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़, मुंगेली से पुन्नूलाल मोहले बीजेपी, तखतपुर से रश्मि सिंह कांग्रेस, बिल्हा से धर्मलाल कौशिक बीजेपी, बिलासपुर से शैलेश पांडे कांग्रेस, रजनीश सिंह बेलतरा से भाजपा, मस्तूरी से कृष्णमूर्ति बांधी भाजपा, अकलतरा से सौरभ सिंह भाजपा, जांजगीर चांपा से नारायण चंदेल भाजपा, सक्ती से चरणदास महंत कांग्रेस, चंद्रपुर से रामकुमार यादव कांग्रेस, जयजयपुर से केशव चंद्रा बहुजन समाज पार्टी, पामगढ़ से इंदु बंजारे बहुजन समाज पार्टी, सरायपाली से किस्मत लाल नंद कांग्रेस, बसना से देवेंद्र बहादुर सिंह कांग्रेस, खल्लारी से द्वारिकाधीश यादव कांग्रेस, महासमुंद से विनोद चंद्राकर कांग्रेस, बिलाईगढ़ से चंद्रदेव राय कांग्रेस, कसडोल से शकुंत शकुंतला साहू कांग्रेस, बलौदाबाजार से प्रमोद शर्मा जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़, भाटापारा से शिवरतन शर्मा बीजेपी, धरसीवा से अनीता शर्मा कांग्रेस, रायपुर ग्रामीण से सत्यनारायण शर्मा कांग्रेस, रायपुर पश्चिम से विकास उपाध्याय कांग्रेस, रायपुर नॉर्थ से कुलदीप जुनेजा कांग्रेस, रायपुर दक्षिण से बृजमोहन अग्रवाल भाजपा, आरंग से शिवकुमार डहरिया कांग्रेस, अभनपुर से धनेंद्र साहू कांग्रेस, राजिम से अमितेश शुक्ला कांग्रेस, बिंद्रा नवागढ़ से डमरूधर पुजारी भाजपा, सिहावा से लक्ष्मी ध्रुव कांग्रेस, कुरूद से अजय चंद्राकर भाजपा, धमतरी से रंजना दीपेंद्र साहू भाजपा, संजारी बालौद से संगीता सिन्हा कांग्रेस, डोंडी लोहारा से अनिला भेंडिया कांग्रेस, गुंडरदेही से कुंवर निषाद कुंवर सिंह निषाद कांग्रेस, पाटन से भूपेश बघेल कांग्रेस, दुर्ग ग्रामीण से ताम्रध्वज साहू कांग्रेस, दुर्ग सिटी से अरुण वोरा कांग्रेस, भिलाई सिटी से देवेंद्र यादव कांग्रेस, वैशाली नगर से विद्यारतन भसीन भाजपा, अहिवारा से गुरु रुद्र कुमार कांग्रेस, साजा से रविंद्र चौबे कांग्रेस, बेमेतरा से आशीष छाबड़ा कांग्रेस, नवागढ़ से गुरुदयाल बंजारे कांग्रेस, पंडरिया से ममता चंद्राकर कांग्रेस, कवर्धा से मोहम्मद अकबर कांग्रेस, खैरागढ़ से देवव्रत सिंह जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़, डोंगरगढ़ से भुवनेश्वर बघेल कांग्रेस, राजनांदगांव से डॉक्टर रमन सिंह भाजपा, डोंगरगांव से दलेश्वर साहू कांग्रेस, खुज्जी से छन्नी साहू कांग्रेस, मोहला मानपुर से इंदिरा शाह मंडावी कांग्रेस, अंतःगढ़ से अनूप नाग कांग्रेस, भानुप्रतापपुर से मनोज सिंह मंडावी कांग्रेस, कांकेर से शिशुपाल सोरी कांग्रेस, केशकाल से संतराम नेताम कांग्रेस, कोंडागांव से मोहन मरकाम कांग्रेस, नारायणपुर से चंदन कश्यप कांग्रेस, बस्तर से लखेश्वर बघेल कांग्रेस, जगदलपुर से रेखचंद जैन कांग्रेस, चित्रकूट से दीपक कुमार बैज कांग्रेस, दंतेवाड़ा से देवती कर्मा को हटा हरा करके भीमा मंडावी भाजपा ने जीत दर्ज की है।
बीजापुर जो कि मनीष महेश गागड़ा की सीट हुआ करती थी, मंत्री विक्रम मंडावी ने कांग्रेस के जो विक्रम मंडावी हैं उन्होंने उन्हें हराया है। कोंटा से कवासी लखमा, कोंटा यानी छत्तीसगढ़ की आखिरी सीट है, वहां से कवासी लखमा ने जो है चौथी बार जीत हासिल की है। इस प्रकार से देखें तो छत्तीसगढ़ का जो पूरा ओवरऑल जो सिनेरियो है, दृश्य है, उसके मुताबिक छत्तीसगढ़ में वर्तमान में अड़सठ सीटें कांग्रेस पार्टी ने जीती हैं, जबकि पंद्रह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी सिमट कर रह गई है। भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार तीन से छत्तीसगढ़ में राज कर रही थी। दो सीटें बसपा को मिली हैं और पांच सीटें अभी अभी बनी जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ जे को मिली हैं। इस हिसाब से देखें अगर वोट परसेंट की बात करें तो कांग्रेस को जो कुल वोट परसेंट मिला है छत्तीसगढ़ में वो तैंतालीस परसेंट, तैंतालीस फीसदी वोट के साथ कांग्रेस ने कुल जो वोट हासिल किए वो इकसठ लाख चवालीस हज़ार एक सौ बानवे, जबकि भाजपा ने जो है तैंतीस फीसदी तैंतीस परसेंट वोट हासिल किए हैं, जिनकी संख्या होती है सैंतालीस लाख सात हज़ार एक सौ इकतालीस। यानी कि छत्तीसगढ़ के अपने अठारह साल के इतिहास में चौथे आम विधानसभा चुनाव में पहली बार कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है और इसमें जो है दस फीसदी मतों का फासला है। वहीं जो नवगठित जो पार्टी हाल ही में जोगी ने जो कांग्रेस से बगावत करके जो पार्टी बनाई, उस पार्टी का जो परफॉर्मेंस है इंडिविजुअल, तो उसमें जो है पांच सीटें उसने हासिल की हैं और सात दशमलव छः फीसदी वोट हासिल किए हैं। इन वोटों का अगर हम कन्वर्ट करते हैं आंकड़ों में, पीपल में, तो ये होते हैं दस लाख छियासी हज़ार पाँच सौ इक्यासी वोट, यानी कि इसी एक लोकसभा के बराबर लगभग लगभग उन्होंने वोट हासिल किए हैं। वहीं अगर हम बात करें तो इनकी जो सहयोगी थी बहुजन समाज पार्टी बसपा, तो बसपा ने जो है तीन दशमलव नौ फीसदी वोट हासिल किए हैं। इनकी संख्या होती है पाँच लाख बावन हज़ार तीन सौ तेरह, यानी कि जो बसपा का कोर वोट है वो करीब करीब छत्तीसगढ़ के अंदर चार परसेंट है। दो हज़ार तीन में उसने जो हासिल किया था, दो हज़ार आठ में उसने सर्वाधिक छः परसेंट तक हासिल किया, दो हज़ार तेरह में फिर साढ़े चार परसेंट पर चली गई। इस बार फिर वो जो है चार परसेंट को भी टच नहीं कर पाई। इस लिहाज से देखें तो बी एस पी का वोट जो कोर वोट है वो करीब करीब यही है, लेकिन इस बार वह घटता दिखा। संभवतः ये जोगी में किसी रूप में शिफ्ट हुआ है। जोगी के साथ गठबंधन की वजह से कुछ वोट्स जो हैं, जो सीट शेयर की वजह से वो वहाँ गए होंगे। गोंडवाना गणतंत्र पार्टी जो है यहाँ की अब पांचवी बड़ी पार्टी है। पहले ये दूसरे चौथे नंबर की बड़ी पार्टी हुआ करती थी, लेकिन अब जोगी कांग्रेस के आने के बाद ये पांचवी बड़ी पार्टी है। इस लिहाज से अगर देखें तो ये हम कह सकते हैं कि एक दशमलव सात फीसदी वोटों के साथ गोंडवाना गणतंत्र को हालांकि कोई सीट नहीं मिली, लेकिन वोट शेयर लगभग लगभग एक दशमलव सात परसेंट है, यानी वोट में कन्वर्ट करें तो ये होता है दो लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ उनसठ। ये परफॉर्मेंस भी अच्छा है, लेकिन सीट कुछ नहीं मिली है इनको। पिछली बार जो उनका परफॉर्मेंस था वो डेढ़ परसेंट था, एक दशमलव पाँच समथिंग परसेंट। इस हिसाब से पिछली बार दो लाख करीब वोट इन्होंने हासिल किए थे। यहाँ पर जो है वोटों के मामले में चौथे नंबर पर, लेकिन इंडिपेंडेंट कोई सीट हासिल नहीं की, पर पाँच दशमलव नौ परसेंट वोट उसने हासिल किए हैं। आपको कैसा लगा ये विश्लेषण? आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। बेल बटन ज़रूर दबा दें ताकि आपके पास जो है पॉलिटिकल, क्रेडिबल और रिच कंटेंट के नोटिफिकेशन आते रहें। हम आपको और बता देते हैं, आम आदमी पार्टी ने पहली बार छत्तीसगढ़ में इतने दमखम से चुनाव लड़ा था। हालांकि उसके एक भी उम्मीदवार अपनी ज़मानत नहीं बचा पाया है और ना ही कोई बहुत सिग्निफिकेंट बहुत कर पाए हैं, लेकिन फिर भी पॉइंट नाइन परसेंट यानी एक परसेंट में पॉइंट वन परसेंट के फ़र्क से वो है रह गए हैं। यानी उन्होंने जो है पूरे छत्तीसगढ़ में एक लाख तेईस हज़ार एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ छब्बीस वोट हासिल किए हैं। ये वोट कम नहीं है किसी नई पार्टी के लिए। एक लाख प्लस वोट पाने वाली जो किसी भी राजनीतिक दल में आम आदमी पार्टी भी बनकर उभरी है। बहरहाल सबसे अच्छा परफॉर्म आम आदमी पार्टी ने जो है कहीं नहीं कर पाई है, कोई बहुत सिग्निफिकेंट परफॉर्म नहीं कर पाई है, लेकिन फिर भी अपनी जो है प्रेजेंस दर्ज कराने की कोशिश की है। इसके अलावा जो सी पी आई है, यहाँ पर सी पी आई को लोगों ने बहुत बुरी तरह से खारिज किया है। सी पी आई कोई सीट तो नहीं जीत पाई है, साथ ही वोट भी इनका बहुत ज़्यादा सिमट गया है। C P I point three percent vote यानी अड़तालीस हज़ार दो सौ पचपन वोट, जबकि सी पी आई के प्रभाव वाले जो ज़िले हैं वो करीब करीब तीन ज़िले हैं और विधानसभा में अगर बात करें तो करीब पाँच विधानसभाओं में इनका प्रभाव है बस्तर की। लेकिन इस बार यहाँ ऐसा कुछ दिखा नहीं। सबसे ज़्यादा जो स्थिति रहती थी नोटा को लेकर, सबके मन में ख्याल रहता है, नोटा ने छत्तीसगढ़ में इस बार जो है कोई बहुत ख़ास असर नहीं छोड़ा। दो हज़ार तेरह में जो नोटा था ये करीब चार साढ़े चार परसेंट था, इस बार सिर्फ दो परसेंट नोटा आया है। यानी पिछली बार जो वोट थे वो चार लाख के करीब थे नोटा में, इस बार जो है नोटा में वोट दो लाख बयासी हज़ार सात सौ चवालीस है। इस हिसाब से देखें तो करीब सवा लाख वोट कम हुए हैं कुल मिलाकर के, और परसेंटेज में बात करें तो दो परसेंट की गिरावट है, यानी नोटा से लोगों का मोह भंग हुआ है। वजह यह है कि यहाँ पर विकल्प पर्याप्त मिले। पहले छत्तीसगढ़ में विकल्प के रूप में कांग्रेस भाजपा ही हुआ करते थे, लेकिन अब बसपा और जोगी, जोगी ने खासकर, बसपा भी थी लेकिन बसपा कुछ सीटों पर, पर अब जोगी और बसपा ने मिलकर के लोगों के सामने विकल्प की स्थिति रखी। यही वजह है कि जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ की एक सीट बलौदाबाजार जो है बहुत ही सरप्राइजिंग सीट लोगों को लग रही है। इस सीट का अनुमान किसी को बहुत ज़्यादा नहीं था। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। आप इसको शेयर ज़रूर करें, बेल बटन दबा दें और इसी यूट्यूब चैनल पर आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री कौन बनने जा रहा है। राजनीतिक क्षेत्र, धर्म क्षेत्र और सामाजिक क्षेत्र का रिच, विश्वसनीय, समृद्ध कंटेंट आप इस चैनल पर देख सकते हैं। आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल बटन दबा दें। शुक्रिया।